जितने भी परीक्षार्थी Bihar board से मैट्रिक या इंटर की बोर्ड परीक्षा 2023 में सम्मिलित होने जा रहे हैं, तो आप सभी परीक्षार्थियों के लिए अभी का ये वीडियो काफ़ी उपयोगी है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको वो टिप्स दूंगा जिसको अपनाकर आप Bihar topper बन सकते हैं। अगर आपकी तैयारी काफ़ी अच्छा हो चुका है तो टॉपर किस रूप में पढ़ाई करते हैं, या अगर आप एक सामान्य विद्यार्थी हैं और आप मान लीजिए बहुत कम प्रश्नों का अभी तक अभ्यास किए हैं, फिर भी उन्हीं प्रश्नों का उपयोग करके कैसे आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं इस साल की बोर्ड परीक्षा में, उसी की चर्चा हम लोग करेंगे। उसके साथ साथ Omr sheet, आपका एग्जाम में आप जाएंगे तो किस रूप में प्रश्न पत्र मिलेगा, उत्तर पुस्तिका कैसे मिलेगा, कहां पे कितना देर में कौन सा जानकारी भरना होता है, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में मिलेगा। सबसे पहले देखिए, काफी विद्यार्थियों का प्रश्न था कि अपने पढ़ाई में क्या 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 बदलाव करना चाहिए क्योंकि एग्जाम काफी नजदीक है। देखिए, इस समय दो चीज पे आपको फोकस रहना है। आप जो पढ़ रहे हैं, अपने सिलेबस को कवर कर रहे हैं, उसको समाप्त करते जाइए, वो तो आपको कंटिन्यू रखना है, उसमें कोई बदलाव नहीं करना है। लेकिन दूसरा महत्वपूर्ण चीज हो जाता है रिवीजन। आपको क्या करना है, रिवीजन करते रहना है, क्योंकि रिवीजन में क्या है कि जैसे मान लीजिए कि शुरू में क्या होता है हम लोग सिर्फ एक चैप्टर पढ़ें तो उसका रिवीजन आसान होता है, लेकिन अभी हम लोग पहुंच चुके हैं चौदह चैप्टर तेरह चैप्टर पे, तो एक से तेरह बारह तक के प्रश्नों को याद करने के लिए रिवीजन करते रहिए। तो रिवीजन का एक तरीका है कि जो भी हम पढ़ें उसको फिर से दोबारा पढ़ते हुए एक नज़र से देखते हुए चले जाए, उस तरह रिवीजन हो जाएगा। और दूसरा काम आपको वर्तमान में क्या करना है, इसको जरूर अपने पढ़ाई में ऐड कर लीजिएगा अभी से, कि आपको डेली एग्जाम के माहौल में कम से कम मान लीजिए आपके पास समय नहीं मिल पाता है तो सप्ताह में दो से तीन दिन कम से कम एक काम जरूर कीजिएगा कि आपको तीन घंटा पंद्रह मिनट में मैं जो आपको हमेशा बताते आया हूं उसको जो छात्र काम कर लिया, अगर वो कम जानता है, अगर उसको उत्तर लिखने की आदत हो गया और कैसे प्रश्न को सॉल्व करना है, कोई प्रश्न छोड़कर नहीं आ रहा है। क्योंकि देखिए एग्जाम में क्या होता है, काफी विद्यार्थी सभी चीज जानते हैं, लेकिन वहां पे अपने समय को यूटिलाइज करके देर में कितना प्रश्न को सॉल्व करने में लगाऊंगा तो मेरा जो भी समय मिला है दो घंटा पैंतालीस मिनट या तीन घंटा पंद्रह मिनट, उसके अंतर्गत मैं प्रश्न को सॉल्व कर पाऊंगा। एक कला नहीं सीख कर जाते हैं जिससे एग्जाम में उनका कुछ प्रश्न छूट जाता है। और जैसे ही आप प्रश्न छोड़ेंगे, जैसे मान लीजिए कोई प्रश्न है आठ नंबर, अगर वो प्रश्न आप छोड़ दिए हैं, अगर वो पांच अंक का प्रश्न है तो उसमें फिक्स है आप छोड़ दिए तो जीरो अंक मिलेगा। और वहीं पर अगर उसको आप कुछ भी लिख दिए हैं, मान लीजिए आपको थोड़ा सा मालूम था, थोड़ा सा अपने से एड ऑन करके उसमें कुछ लिख दिए हैं, तो हो सकता है पांच में पांच नहीं मिले, लेकिन दो तीन तो मिल ही जाएगा अगर शब्द सीमा का ख्याल रख के लिखे हैं तो। एक हैबिट आज से अगर आपको टॉपर बनना है या अच्छा अंक लाना है तो अपने पढ़ाई में कर लीजिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, सप्ताह में कोशिश कीजिएगा प्रतिदिन, अगर नहीं हो पाता है, मान लीजिए कोचिंग स्कूल से आपको समय नहीं मिल पाता है, कम से कम एक सप्ताह में दो से तीन दिन आपको क्या करना है कि इस तरह प्रश्न पत्र आपको लेना है। इस तरह आपको एक Omr sheet, प्रश्न पत्र का मतलब आपके पास मॉडल पेपर होगा उसको लेकर बैठ सकते हैं, आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होगा या क्वेश्चन बैंक होगा या सेंटअप एग्जाम का क्वेश्चन पेपर होगा, उसको लेकर सभी विषय का ऐसे बैठिएगा। एक Omr sheet ले लीजिएगा, Omr sheet हर बुक में मिल जाता है इजीली या मार्केट में भी अवेलेबल रहता है। और एक ऐसे उत्तर पुस्तिका ले लीजिएगा और आपको डेली निश्चित समय अवधि के अंतर्गत, जैसे साइंस का हम लोग मान लीजिए मैट्रिक का सॉल्व कर रहे हैं तो दो घंटा पैंतालीस मिनट में इसको सॉल्व करेंगे। मैथ का सॉल्व कर रहे हैं, इंटर का पेपर कोई भी सॉल्व कर रहे हैं तो तीन घंटा पंद्रह मिनट में कि कितना देर में ऑब्जेक्टिव सॉल्व करना है, कितना देर में सब्जेक्टिव। अब बात करते हैं कि पहले क्या बनाएंगे, पहले ऑब्जेक्टिव बनाएंगे कि सब्जेक्टिव। तो ये देखिए Bihar board पहले ही इसके लिए काफी दिन पहले गाइडलाइंस जारी कर दिया है कि इस एग्जाम में आप जैसे ही जाएंगे वैसे इसी तरह आपको वहां पे जो भी वीक्षक होंगे आपको एक साथ लाकर आपका क्वेश्चन पेपर, इस तरह उत्तर पुस्तिका, इस तरह Omr sheet देंगे। लेकिन पहले आपको ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनाना होता है, अर्थात कि पहले आपको Omr sheet भरना होता है। इसको लेकर Bihar board विस्तृत गाइडलाइंस पहले ही जारी कर चुका है। मैं गाइडलाइंस भी आपको दिखा दे रहा हूं, देख लीजिए। यहाँ पे बताया जा रहा है कि मैट्रिक एग्जाम परीक्षा शुरू होने से पहले डेढ़ घंटे बाद ले ली जाएगी Omr sheet. मैट्रिक परीक्षा में पेपर शुरू होने के डेढ़ घंटे बाद Omr sheet वापस ले ली जाएगी। Bihar board ने केंद्र अधीक्षक को निर्देश दिया है कि परीक्षार्थी को Omr sheet और कॉपी एक साथ दी जाएगी, लेकिन हर पाली में Omr sheet पहले ले ली जाएगी। अर्थात कि परीक्षार्थी को ऑब्जेक्टिव सवाल का जवाब पहले देना है। तो ये हैबिट आपको यहां से डेवलप करके जाना है कि पहले भले ही एक साथ, देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि एक साथ आपको उत्तर पुस्तिका और Omr sheet exam में दिया जाएगा, लेकिन आपको पहले Omr sheet डेढ़ घंटा के अंतर्गत, मैंने कि डेढ़ घंटा में Omr sheet भरते रहेंगे। मान लीजिए हम ऑब्जेक्टिव प्रश्न एक घंटा में सॉल्व कर लिए, आधा घंटा में सॉल्व कर लिए, तो उसको साइड में रख के हम उत्तर लिखना शुरू कर देंगे। तो ये सभी आदत आपको पहले से लगा कर जाना है। तो आपको क्या करना है वर्तमान समय में, एक तो रिवीजन कीजिए और दूसरा मैं जो काम बता रहा हूं कि आपको डेली कोशिश कीजिए, अगर नहीं हो पा रहा तो सप्ताह में दो से तीन दिन एग्जाम के माहौल में अपने आप को अपने रूम में लॉक करके और अपना मोबाइल फोन जो भी है आपके पास जिससे आप डिस्ट्रैक्ट होते हैं उसको स्विच ऑफ करके, और डेली आपको क्या करना है, क्वेश्चन पेपर लेना है और एक Omr sheet और एक उत्तर पुस्तिका। पहले आपको इस क्वेश्चन पेपर, क्वेश्चन पेपर मैं बार बार बोल रहा हूँ कहाँ से मिलेगा, तो क्वेश्चन पेपर ऐसे आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होगा उसको आप ले सकते हैं, या आपके पास सेंटअप एग्जाम का क्वेश्चन पेपर या क्वेश्चन बैंक है या कोई भी मॉडल पेपर है उसको ले लीजिएगा। और यहाँ पे Omr sheet पे सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्न सॉल्व कीजिएगा और लगे कि एग्जाम आप देना है, उसके बाद उत्तर पुस्तिका उठाएंगे सब्जेक्टिव प्रश्न, सबसे पहले ऑब्जेक्टिव फिर सब्जेक्टिव प्रश्न, उसके बाद स्व मूल्यांकन कर लेना है। उसके बाद आधा घंटा एक घंटा समय देके कि वहां पे उत्तर उसका चेक कीजिएगा कि कितना प्रश्न सही गलत हो रहा है, जो भी आपको गलत हो रहा है उसको याद करते जाइए। ये काम अभी से अगर परीक्षा तक आप कर लेते हैं तो इतना आसान हो जाएगा, एग्जाम में आपको थोड़ा सा भी घबराहट नहीं होगा। उसके साथ साथ आपके पास दिमाग में रहेगा कि हाँ मुझे इस प्रश्न पे इतना देर समय देना है। तो इस एक कला जो विद्यार्थी सीख लेता है उसका अंक हमेशा ही देखा गया है कि अच्छा ही आता है, चाहे वो कम जानता हो या ज्यादा जानता हो, उसका अंक पे काफी इसका प्रभाव पड़ेगा। तो ये आपको हैबिट डेवलप कर लेना है। आदत लगाएंगे तो इसके माध्यम से आपका पूरा रिवीजन हो रहा है। आपको उत्तर लिखने का कला, जब भी आप उत्तर लिखिएगा तो यहाँ पे सेट कोड भरना है, कहाँ पे प्रश्न पुस्तिका क्रमांक भरना है, ये सभी, ताकि आप एग्जाम दे रहे हैं तो यहाँ पे जो भी आप Omr sheet लेंगे सभी जानकारी भरने के बाद ही एग्जाम देना शुरू करेंगे। तो इससे क्या होता है कि काफी विद्यार्थी देखिए अगर आप प्रैक्टिस करके नहीं जाते हैं तो हम लोग एक का ए बनाते हैं, दो का सी, तीन का डी, लेकिन एग्जाम में कलर करने पर पता चला छब्बीस का ए बना है और कलर हो जाता है बी। तो ये सब गलती आपको जो भी छोटा बड़ा होता है अगर अभी से प्रैक्टिस कर लेंगे तो इसके माध्यम से आपका रिवीजन होगा और ये सब गलती आप एग्जाम में नहीं कर पाएंगे। तो आपको समझ में आ गया कि एग्जाम में आप जाएंगे तो इसी तरह आपको प्रश्न पुस्तिका, यहाँ पे Omr sheet इसी रूप में और इस तरह उत्तर पुस्तिका दिया जाएगा। लेकिन सबसे पहले आपको इस Omr sheet को भर लेना है। उसके बाद डेढ़ घंटा में कोशिश करना है ऑब्जेक्टिव आप सॉल्व कर लें, आप एक घंटा में भी सॉल्व करके इसको साइड में रख के उत्तर लिखना शुरू कर सकते हैं। लेकिन पहले इसी का काम कीजिएगा, क्योंकि एक साथ आपको उत्तर पुस्तिका Omr sheet कॉपी, लेकिन पहले आपसे Omr sheet जमा करा लिया जाएगा। अभी आप घर पे ही कॉपी लिख रहे हैं, ऐसे Bihar board का देखिए कॉपी है, तो इस तरह पूरा लघु उत्तरीय प्रश्न लिख रहे हैं तो लघु उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न लिख रहे हैं तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, पूरा हेडिंग डालकर तभी लिखिएगा, जैसे लगे कि एग्जाम में आप बैठ के प्रश्न को सॉल्व कर रहे हैं और यही आप Board exam का कॉपी लिख रहे हैं। ये हैबिट जो छात्र छात्राएं डेवलप कर लेंगे तो उनको एग्जाम में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। अभी के इस पूरे वीडियो की सारांश में आपको टू द पॉइंट समझा दूं तो यहां से आपको दो तीन बात की जानकारी मिल गया। सबसे प्रथम बात कि एग्जाम देने आप जाएंगे तो आपको एग्जामिनेशन हॉल में सबसे पहले प्रश्न पत्र और उत्तर पुस्तिका और Omr sheet आपको एक साथ दिया जाएगा। लेकिन पहले आपको Omr sheet भरना है, क्योंकि Omr sheet भरने के लिए डेढ़ घंटा का मैक्सिमम समय दिया जाता है। उसके बाद Omr sheet भले ही तीनों एक साथ मिलता है, लेकिन Omr sheet पहले आपसे ले लिया जाता है। तो पहले आपको ऑब्जेक्टिव प्रश्न सॉल्व कर लेना है। और दूसरा जानकारी आपको इस वीडियो से ये मिल गया कि अगर आपको टॉपर बनना है या अच्छा अंक लाना है तो आपको उत्तर लेखन और Omr sheet भरने की कला आपको सीख लेना होगा और इसकी प्रयास अब अभी से लेकर एग्जाम तक कर सकते हैं। कोशिश कीजिए प्रतिदिन समय निकालने का, अगर नहीं निकल पाता है तो कम से कम सप्ताह में दो से तीन दिन आपको क्या करना है कि एक प्रश्न पत्र उठाना है। प्रश्न पत्र के तौर पर सेंटअप एग्जाम का क्वेश्चन पेपर या आप अपना क्वेश्चन बैंक या कोई भी मॉडल पेपर ले सकते हैं किसी भी विषय का, और उसके साथ साथ उसमें जितना देर समय दिया रहेगा एक Omr sheet लीजिएगा। पहले आपको Omr sheet की पूरी जानकारी भर के फिर यहाँ पे आपको लगता है ऐसा लगना चाहिए कि आप एग्जाम में बैठे हैं, तो यहाँ पे इसको पूरे ऑब्जेक्टिव प्रश्न को सॉल्व करना है और फिर यहाँ पे सब्जेक्टिव प्रश्न पूरा एग्जाम में जैसे हम लोग कॉपी लिखते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हेडिंग डाल के वैसे आपको लिखना है। आप अभ्यास कर लेंगे तो देखिएगा matric inter बोर्ड परीक्षा 2023 में काफी शानदार रिजल्ट आएगा। तो उम्मीद कर रहा हूं आपको आज के वीडियो से कुछ महत्वपूर्ण जानकारी सीखने को मिलेगा। इसी रूप में अपना पढ़ाई कीजिए और प्रतिदिन कोशिश कीजिए एक मॉडल पेपर या कोई क्वेश्चन बैंक का सेट या एक सेंटअप एग्जाम का क्वेश्चन पेपर हम लोग सॉल्व कर ले, क्योंकि वहां से सीधे सीधे प्रश्न भी टकराएगा। तो इस रूप में अगर आप पढ़ाई करेंगे आपका matric inter बोर्ड परीक्षा 2023 में जरूर शानदार रिजल्ट आएगा। ऐसे ही किसी महत्वपूर्ण टिप्स के साथ फिर हम लोग कल मिलेंगे, तब तक के लिए इसी रूप में पढ़ाई कीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।